अगर आपके प्रदेश की, आपके देश की जनता के पास खाने को नहीं है तो it's your default, it's shame on you, not वो पब्लिक की दिक्कत नहीं है।
आर्थिक रूप से आदमी इतना टूट चुका है, सब कुछ इस बर्बादी की ओर है। आज अगर हम भी लोगों से कह दें कि चलो हमको 300 रुपये में सिलेंडर दे दो, हमको 50 रुपये में Petrol दे दो, हम भी चलो भाजपा पे वोट दे देंगे।
आर्थिक तबाही हो चुकी है, गरीबों के धंधे बंद हो चुके हैं, रोज़गार नहीं है। इवन जैसे आप जिस कैफ़े में बैठे हैं, इस कैफ़े को सर्वाइव करने में मुश्किल हो गई, इस तरह के ढेरों रेस्तरां बंद हो गए। तो ये जो गुस्सा है, ये गुस्सा किस सिस्टम के ख़िलाफ़ जाता है, सिस्टम में जो सत्ता है उसके ख़िलाफ़ जा रहा है, और ये आपस में कनेक्ट होकर एक करंट बन गया है।
कानून का राज जो कि किसी भी लोकतंत्र के लिए बिल्कुल बुनियादी चीज़ है, वो हमने देखा पूरी तरीके से ध्वस्त होते हुए उत्तर प्रदेश में।
बिल्कुल ऐसा महसूस होता है, चूँकि हम अधिवक्ता हैं, हम हाई कोर्ट में प्रैक्टिस करते हैं, उससे जुड़े हुए हैं। जो पहले जो बातें थी, जो एक जुडिशरी का एक अपने हिसाब से वो डायरेक्शन देना, ऑर्डर करना, वो चीज़ें था, कहीं ना कहीं से वो प्रेशराइज लग रहे हैं।
मतलब हम अपने नाटकों में तय करना पड़ता है कि हमें क्या नाम लेना है, किस तरीके से उसको करना है।
चल रहा है महिमा मंडन, जिसको चाटुकार या वो कहा जाता था दरबारी कवि या दरबारी साहित्यकार, तो वो हैं, अभी भी हैं, आज के समय में भी आपको मिलेंगे कि सरकार के गुणगान करने वाले हैं।
सत्ता बदलेगी तो चीज़ें बदलेंगी और बदलना ज़रूरी है, लेकिन इसका असर, इसने हमें बहुत पीछे ढकेल दिया है, कल्चरली पीछे ढकेल दिया।
कि छेड़िए एक जंग मिलजुल कर गरीबी के खिलाफ, छेड़िए एक जंग मिलजुल कर गरीबी के खिलाफ, दोस्त मेरे मजहबी नगमात को मत छेड़िए, दफन है जो बात अब उस बात को मत छेड़िए, अपनी कुर्सी के लिए जज्बात को
जज्बात को मत छेड़िए।
अब तो इस तालाब का पानी बदल दो, ये कमल के फूल कुम्हलाने लगे हैं।
नमस्कार, the wire में आपका स्वागत है। मैं हूं Arfa Khanum Sherwani. उत्तर प्रदेश चुनाव के दो चरण के मतदान के बाद अब तीसरे चरण में जो चुनाव का केंद्र है, जो Politics का केंद्र है, वो बदल गया। तो इसलिए हमने भी जो हमारी रिपोर्टिंग का केंद्र है वो बदल दिया। अभी पश्चिमी उत्तर प्रदेश से हमने आपको खबरें दिखाई पूरे दो फेजेस की, और अब हम Lucknow में पहुँच चुके हैं। Lucknow यहाँ पर आकर हम यहाँ आसपास की, यानी कि आप ये सोचिए कि सेंट्रल जो यूपी है और इसके अलावा जो ईस्टर्न यूपी है, मध्य और जो पूर्वी उत्तर प्रदेश है, उस पर हमारी नज़र रहेगी कि यहाँ पर किस तरह की हवा चल रही है। इसी को जानने के लिए यहाँ पर हमारे पास यहाँ मौजूद हैं शीरोज़ कैफ़े, जो कि माना जाता है कि जो एसिड विक्टिम्स हैं, यानी वो महिलाएं जिनके ऊपर बेदर्दी से तेज़ाब फेंका गया, उन महिलाओं के ज़रिए चलाया जाता है। बड़ी खूबसूरत जगह है, लोग यहाँ पर आते हैं, बैठ के बातें करते हैं, सामाजिक बातें करते हैं, राजनीतिक बातें भी करते हैं, और हम भी यहाँ पर सामाजिक राजनीतिक दोनों तरह की बातें करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि अब जो ये केंद्र बदला है पूरे चुनाव का, उसमें अब किस तरह की हमें भावना नज़र आ रही है, जो हवा है वो किस तरफ बह रही है, क्योंकि जो दो फेज़ हमें शुरू में दिखाई दिए उसमें तमाम तरह से जो ग्राउंड रिपोर्ट्स हैं, इसके अलावा जो चुनावी एक्सपर्ट्स हैं वो ये कह रहे हैं कि भारी जो नुकसान है वो नज़र आ रहा है सत्तारूढ़ पार्टी को। मेरे साथ मेहमान हैं, पहले उनका इंट्रोडक्शन आपसे करा देती हूँ। मेरे साथ जो थिएटर आर्टिस्ट हैं उनसे लेकर वकील हैं, मैं कहूँगी जो कंसर्न सिटीजन्स हैं वो इस वक्त मौजूद हैं और ये नहीं कहा जा सकता कि उनकी कोई पॉलिटिकल, कोई उनकी राजनीतिक या चुनावी पसंद है या नहीं है। जाहिर है वो वोटर हैं और अपनी पसंद भी रखते हैं। मेरे साथ भारतेंदु मौजूद हैं, थिएटर आर्टिस्ट हैं। इसके अलावा मेरे साथ विजय अस्थाना हैं, लॉयर हैं। दीपक कबीर हैं। दीपक कबीर एक जाना माना चेहरा है, खासकर NTC NRC protest में आपने उनको देखा होगा, उस प्रोटेस्ट के दौरान वो जेल भी गए। पत्रकार और एक्टिविस्ट दोनों हैं। इसके अलावा शुभम तिवारी हैं मेरे साथ, थिएटर आर्टिस्ट हैं, और पीयूष मिश्रा हैं, वकील हैं। तो दो वकील, दो थिएटर आर्टिस्ट हमारे साथ और एक जो है वो पत्रकार और एक्टिविस्ट हैं। सबसे पहले आप ही के साथ शुरुआत कर लेती हूँ मैं। दीपक, मुझे सबसे पहले ये बताइए कि अब वेस्टर्न यूपी तो आपसे थोड़ा दूर है, लेकिन जो दो फेज़ का जो इलेक्शन है, ये कहा जाता है कि हवा पता चल जाती है, क्या वो हवा जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश की है वो यहाँ तक महसूस हुई है?
देखिए, पश्चिमी उत्तर प्रदेश की हवा तो महसूस हुई है, लेकिन यहाँ अपने आप में हम लोग तो यहाँ चाय पीने इकट्ठा होते हैं, आप भी एकदम से आ गई तो सब लोग बातचीत करने लगे हैं, तो उसमें रुझान पता चलता है कि Lucknow में कोर्ट है, Lucknow में बाहर पश्चिमी उत्तर प्रदेश से लोग आते हैं, पूरब से बंगाल का बहुत कनेक्शन है। तो कुल मिला के हम लोगों को जो समझ में आता है कि ये चुनाव बंगाल के तर्ज पे हो गया है कि या तो आप इधर हैं और बहुत कनेक्शन है, कोलकाता में बहुत बिजनेस होता है, पूरब का पूरा कनेक्शन है, तो एक या तो आप इस तरफ हैं, सत्ता के खिलाफ हैं, या सत्ता को बदलने के लिए हैं। अब यहाँ पर जिस तरह का माहौल बना है तो उसमें पश्चिम का चूंकि किसान बेल्ट थी तो किसानों के अंदर एक गुस्सा था, लेकिन किसानों ने का जो गुस्सा है वो इतना तेज़ उभर के आया कि उसकी वजह से ये समझ में आया कि एक गुस्सा है जिसने डेंट पहुंचाया है जो मौजूदा गवर्नमेंट है। तो जो बाकियों का गुस्सा है, जो यहाँ के लोगों का सीधे किसानों वाला गुस्सा नहीं है, पर यहाँ के लोगों को कोरोना में जैसे बहुत प्रॉब्लम हुई है, अभी घर में बरसी भी नहीं हो पाई है, सबके घर में तस्वीरें लगी हैं, 9 महीने हुए हैं, बरसी किसी के घर में नहीं हुई, और एक एक सिलेंडर के लिए तरस गए थे लोग, एक एक ऑक्सीजन। इवन जो कैबिनेट मिनिस्टर हैं ब्रजेश पाठक, वो भी चुनाव लड़ रहे हैं, उन्होंने तक खत लिख दिया था, ओपन लेटर लिख दिया था कि बहुत क्राइसिस है। तो जिसके ऊपर जिम्मेदारी है संभालने की, जब वो भी मजबूर हो जाता है तो ये सिस्टम का फेल्योर का गुस्सा कहाँ उतरेगा लोगों का। तो जब एक लोग किसान अपना गुस्सा निकाल रहे हैं तो लोगों को लग रहा है आर्थिक तबाही हो चुकी है, गरीबों के धंधे बंद हो चुके हैं, रोज़गार नहीं है। इवन जैसे आप जिस कैफ़े में बैठे हैं, इस कैफ़े को सर्वाइव करने में मुश्किल हो गई, इस तरह के ढेरों रेस्तरां बंद हो गए।
तो ये जो गुस्सा है, ये गुस्सा किस सिस्टम के खिलाफ जाता है, सिस्टम में जो सत्ता है उसके खिलाफ जा रहा है, और ये आपस में कनेक्ट होके एक करंट बन गया है।
नहीं, करंट तो बन गया है, लेकिन मुझे लगता है कि जो सत्तारूढ़ पार्टी है उसको भी अंदाज़ा है कि ये चुनाव उसके खिलाफ जा रहा है और किस तरह से जनता अभी सरकार बदलने के लिए, यानी नई सरकार लाना चाहती है नई पार्टी के साथ। इसलिए मैं देख रही हूँ कि कर्नाटक का इतना पुराना, मतलब इतनी दूर का मुद्दा, आप सोचिए कि दक्षिण भारत का मुद्दा उत्तर भारत में आके बनाने की कोशिश हो रही है। कुछ यहाँ पर महसूस हो रहा है आपको कि इस तरह से जो कम्युनलाइज करने की कोशिश हो रही है उसमें कोई यहाँ पर असर है?
देखिए, आपने बहुत दूर की बात कही, इससे ज़्यादा आसान है कि आप चीफ मिनिस्टर के ट्वीट देख सकते हैं। जी, जो जैसे हम कहीं 5 साल हमने सरकार चलाई है तो हम 5 साल के कामों को बताएंगे ना, पर हमारे ट्वीट पे काम नहीं है। ये जो ट्वीट हैं ये बिल्कुल अलग एजेंडे पे हैं। तो वो पहली और आखिरी कोशिश होती है किसी की क्लियर डिवाइड करने की, क्योंकि डेमोक्रेसी में बहुमत जिधर जाएगा उधर वो डिवाइड, लेकिन वो डिवाइड चल नहीं पा रहा है। इसलिए आप हताशा भी देख सकते हैं। आप बगल के कानपुर में अभी परसों रैली हुई, पूरा विजुअल्स हैं, खाली गई है। जो सत्ता में पार्टी है उसके पास इतनी ताकत है, बहुत रैलियां कर सकती है और बहुत नेता हैं उसके पास, पर वो विड्रॉ कर रहे हैं। आज एक छोटा सा क्लिप अमित शाह का वायरल हो गया है कि ये सब बेकार है। तो लेकिन मुझे लगता है लोकतंत्र में होते रहना चाहिए, लोकतंत्र में बदलाव ज़रूरी है।
बदलाव ज़रूरी है लोकतंत्र में, क्योंकि पानी अगर एक जगह पड़ा रहेगा तो उसमें सड़न होने लगेगी।
बदलाव बहुत, तो वो हाँ, बदलाव तो सबको welcome, कभी ये भी इसी तरह आए थे तो बदलाव होता रहना चाहिए।
तो
और बाकी अपनी अपनी मर्जी है, लोग अभी तो चल ही रहा है चुनाव, लोग लड़ रहे हैं।
और ये बहुत दिलचस्प बात है कि आप ये देखिए, आपको लगता है कि ट्विटर की बात सिर्फ ट्विटर तक रह जाती है। यहाँ पर जो Yogi Adityanath की एक तस्वीर है, वो तस्वीर इटावा की तस्वीर है वो, जी हाँ, तो इटावा की तस्वीर है जिसको लेकर साफ तौर पे पता चल रहा है कि जनता एक तरफ देख रही है, आदित्यनाथ जी दूसरी तरफ देख रहे हैं।
ट्वीट किया है इटावा को लेकर।
वो वायरल हो चुकी है। यहाँ सबसे पहले जब मैं पहुंची Lucknow में तो उस तस्वीर की बार बार बात होने लगी। तो हमें लगता है कि सोशल मीडिया की बात सिर्फ आभासी दुनिया तक रहती है, ऐसा नहीं है, असली दुनिया में भी आती है। दूसरी बात, अमित शाह का वो एक छोटा सा 5 सेकंड का शायद वो क्लिप है जो वायरल हो रहा है, जो उसमें वो कह रहे हैं, कम भीड़ को देख के बोल रहे हैं कि ये बेकार है रोड शो वगैरह, बवाल है, बेकार है, मत करिए इसको। तो यानी एक हताशा नज़र आ रही है कि भीड़ नहीं पहुंच रही है। उस तस्वीर में देखा कि आदित्यनाथ एक तरफ देख रहे हैं, जनता ने तो मुंह उनसे मोड़ लिया है, <laughs> यह तस्वीर के साथ छेड़छाड़ हुई है। मेरे साथ यहाँ विजय अस्थाना मौजूद हैं। विजय अस्थाना, ये बताइए कि जो ये माना जा रहा था कि एक बहुत बड़ा जो एक इमोशनल कनेक्ट जो भारतीय जनता पार्टी ने देश की बहुसंख्यक आबादी के साथ स्टेब्लिश कर लिया है और हिंदुत्व जो है वो हर चीज़ पर भारी पड़ रहा है, क्या आपको लगता है कि जो मजहबी भावनाएं हैं या सांप्रदायिक भावनाएं हैं वो अभी भी भारी हैं, या दो फेज़ के इलेक्शन के बाद आप समझते हैं कि जो रोटी कपड़ा मकान के मुद्दे हैं वो वापस आ रहे हैं?
नहीं, जैसा मेरा मानना है कि नो डाउट भाजपा सरकार ने जो इमोशनल कार्ड खेला था उसका उसको फ़ायदा मिल चुका है एक बार पहले, और कहीं ना कहीं से अभी भी कुछ लोग ऐसे हैं जो उसमें बंधे हुए हैं, उनको निकलने में भी थोड़ा टाइम लगेगा। हम जैसे लोगों को बोलना पड़ेगा कि नहीं, जहाँ पे आप हैं वो गलत है, वो आपके साथ इमोशनल खेल किया जा रहा है आपके साथ। जबकि होता क्या है, कोई भी सत्ता अगर सरकार में आती है, हमारा जो बेस है वो कॉन्स्टिट्यूशन है, और जो भाजपा सरकार जिस तरह से सरकार में आके जिस तरह की जो चीज़ें कर रही है वो कॉन्स्टिट्यूशन और लोकतंत्र की हत्या है, वो नहीं होनी चाहिए। वो जुडिशरी पे प्रेशर बनाती है, वो अपनी मनमानी करती है, वो नहीं होना चाहिए जो वो कर रहे हैं। अब धीरे
एक वकील होने के नाते आपको लगता है कि जो एक इंसाफ का एक जो नेचुरल प्राकृतिक प्रोसेस होना चाहिए था वो फॉलो नहीं हो रहा है, या रूल ऑफ लॉ का मैं जिक्र करूं, कानून का राज जो कि किसी भी लोकतंत्र के लिए बिल्कुल बुनियादी चीज़ है, वो हमने देखा पूरी तरीके से ध्वस्त होते हुए उत्तर प्रदेश में।
बिल्कुल ऐसा महसूस होता है, चूँकि हम अधिवक्ता हैं, हम हाई कोर्ट में प्रैक्टिस करते हैं, उससे जुड़े हुए हैं। जो पहले जो बातें थीं, जो एक जुडिशरी का एक अपने हिसाब से वो डायरेक्शन देना, ऑर्डर करना, वो चीज़ें था, कहीं ना कहीं से वो प्रेशराइज लग रहे हैं। अभी कुछ समय पहले आपने देखा होगा कुछ सुप्रीम कोर्ट के जज को मीडिया बुलाना पड़ा अपनी बात करने के लिए। ये एक लोकतंत्र के लिए बहुत बड़ी चीज़ है, इस पे लोगों को विचार करना चाहिए। क्योंकि अगर हम एक ऐसे देश के नागरिक हैं जो लोकतांत्रिक देश है, अगर उसमें लोकतंत्र की हत्या होगी तो वो देश कहाँ जाएगा, इस पे विचार करना बहुत ज़रूरी है।
भारतेंदु, आप थिएटर आर्टिस्ट हैं, आपका काम राजनीति नहीं है, आपका काम है आर्ट्स, लेकिन उसके साथ साथ एक आर्टिस्ट के साथ साथ आप एक वोटर भी हैं, और आर्ट्स को भी हमने देखा है कि पिछले 5 सालों में उत्तर प्रदेश में भी जिस तरह से कुचलने की कोशिश की गई कवियों के ऊपर, जो ये लोग लिखते हैं उनके ऊपर, मैं कहूँगी एक तरह से पत्रकार भी साहित्य ही लिख रहे होते हैं, मतलब कहा जाता है कि लिटरेचर इन हेस्ट, जल्दबाजी में लिखा गया साहित्य है ना, रोज़ हम यही करते हैं। हमारे ऊपर हमने देखा हमारी पूरी पत्रकार बिरादरी इतना परेशान रही उत्तर प्रदेश में 5 साल में। क्या आप चीज़ों को बदलते हुए देख रहे हैं?
पहले तो इस सरकार का जो एक पूरा रवैया रहा है पिछले 5 सालों में, वो एक तरीके से ना कहते कि एक मेजोरिटेरियन Politics करना, और उनको पता है कि ये एक सेक्ट है जिसको हम पोलराइज करते रहेंगे थ्रू आउट उसके दिमाग में करते रहेंगे तो ये हमारे साथ बना रहेगा। और ये बहुत पहले से इन लोगों ने शुरू कर दिया था, जिसकी फसल अब जाकर के पिछले 10 सालों से इन्होंने काटना शुरू किया है कि जिस तरीके से बहुसंख्यक आबादी के घर में जिस दरवाजे से धार्मिक या संप्रदायवाद का हाथी का बच्चा आया, वो आ तो गया, उस जिस दरवाजे से आ तो गया है अब, लेकिन वो हाथी का बच्चा उस कमरे घर में बड़ा हो गया है, वो उसी दरवाजे से निकलेगा नहीं। अब उसको निकालने के लिए वो पूरी तरीके से एक तरीके से कल्चरल मुहिम चलानी पड़ेगी। ये एक बहुत भयानक डेंट है। ये डेंट वो वैसा नहीं है कि जिसको हाँ, इसकी शुरुआत एक इलेक्टोरल Politics के थ्रू हो सकती है कि सत्ता बदलेगी तो चीज़ें बदलेंगी और बदलना ज़रूरी है, लेकिन इसका असर, इसने हमें बहुत पीछे ढकेल दिया है, कल्चरली पीछे ढकेल दिया,
बहुत अच्छा लगा। एक आर्टिस्ट से मैं ये उम्मीद ही कर रही थी कि आप आर्ट के हिसाब से हमारी राजनीति को समझाने की कोशिश करेंगे, लेकिन मुझे ये बताइए कि वो कहते हैं हमें उनको लेकर आइए जो राम को लेकर आए हैं, यानी कि अब ये सोचिए कि भगवान को ज़रूरत पड़ गई है कि इंसान उन्हें लाए हैं। इस तरह की चीज़ जहाँ की बिल्कुल धर्म को भी, मैं अगर धर्म का भी जिक्र करूँ तो उसको भी सर के बल उलट के जो दिखाने की कोशिश करें, इसको लोग समझते नहीं हैं क्या?
उलट दिया है इन्होंने। हाँ बिल्कुल। इसको अभी तक तो गांव में लोग नहीं समझते हैं, और वो उसका गांव में और ख़ास तौर से जो सवर्ण तबका है, और फिर ऊपर से इस सरकार ने या इस सत्ता ने जो सबसे बड़ा खेल खेला है, कौन बड़ा हिंदू, कौन बड़ा हिंदू, तो उस कौन बड़ा हिंदू होने में हर आदमी अपना हिंदुत्व या अपने हिंदू होने को साबित करने में लगा हुआ है। लेकिन इस पर असर तो पड़ेगा ही ये, और ये लोगों को धीरे धीरे समझ में आएगा, और वो समझने के लिए तो हमें वाकई वापस ग्राउंड लेवल पे, ज़ीरो लेवल पे जा कर के काम करने की ज़रूरत है। जिस तरीके से आप सोचिए, मतलब पिछले 10 सालों में NCERT की किताबों से गालिब हटा दिए गए, गालिब का हटाया जाना, रसखान का हटाया जाना,
आपका इलाहाबाद प्रयागराज बन चुका है।
प्रयागराज बन चुका है, ठीक है। और मतलब कमाल की बात है कि अकबर इलाहाबादी का नाम अकबर प्रतापगढ़ प्रयागराज ही कर दिया गया।
फिर बताया कि वो वेबसाइट में गलती हो गई थी।
हाँ, वेबसाइट में गलती हो गई थी।
<laughs>
मतलब ये गलती नहीं है, ये सारे वो हैं, सिम्टम्स हैं।
ये टेस्ट किया जा रहा था कि देखते हैं कि कैसा रिएक्शन होता है।
हाँ, ये टेस्ट किया जा रहा है, यस, लोगों के सेंटिमेंट्स को टेस्ट किया जा रहा था, एक तरीके से एक क्रूसिबल पे रख करके लोगों की भावनाओं को परखा जा रहा था कि कितना अभी इसमें वेपराइज होने की
हाँ,
संभावना है, कितना ये वोलेटाइल हो सकता
एक आर्टिस्ट होने के नाते आपको तकलीफ होती है जब आर्ट के साथ खिलवाड़ होती है, साहित्य के साथ खिलवाड़ होती है?
है। यस, बहुत तकलीफ होती है। आर्ट, साहित्य, कल्चर और इवन आदमी के साइंटिफिक टेम्परामेंट के साथ जब खिलवाड़ होती है तो वो बहुत तकलीफदेह होता है। मतलब हम अपने नाटकों में तय करना पड़ता है कि हमें क्या नाम लेना है, किस तरीके से उसको करना है। मतलब एक जो चीज़ एक प्ले डायरेक्ट करते समय, एक प्ले माउंट करते समय, एक नाटक लिखते समय जो स्वतः स्फूर्त होता है, वो स्पॉन्टेनिटी पर एक तरीके से चेक एंड बैलेंस हमें करना पड़ रहा है। वो ये बहुत खतरनाक है।
ये बहुत दिलचस्प आपने बात बताई। मुझे लगता था कि शायद ये कॉमेडियंस के साथ ही हो रहा है या सिर्फ पत्रकारों के साथ हो रहा है। आप कह रहे हैं आर्टिस्ट भी जब अपनी स्क्रिप्ट लिख रहा है थिएटर के लिए तो सोच रहा है कि क्या कहा जा सकता है, क्या नहीं कहा जा सकता।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। क्या?
तो ज़मीन पे आके ये भी अंदाज़ा होता है कि ये देखिए कि किस तरह से बिल्कुल बात करते हैं।
इस पर हम लोग कुछ बात रखते हैं।
तो शुभम तिवारी, मुझे बताइए, आप भी थिएटर से जुड़े हुए हैं, तो मुझे ये बताएं, एक आर्टिस्ट की नज़र से तो हमने इधर देखने की कोशिश की, लेकिन एक आर्टिस्ट एक शहरी भी होता है। हम जानते हैं कि जो ये विचारधारा है बहुसंख्यकवादी, वो कहता है कि हमें कला, साहित्य, नृत्य, संगीत, इससे कोई समस्या नहीं है, लेकिन हमारी तरह का कला, साहित्य, नृत्य, संगीत होना चाहिए। क्या आपने ये महसूस किया? इसके पीछे की Politics को आप किस तरह समझते हैं?
ये बहुत लंबे समय से चीजें चल रही हैं कि तमाम जो इनके आर्टिस्ट हैं, जो इनको सपोर्ट करते हैं, उनको ये प्रमोट करते हैं, और जो इनके खुद के लोग हैं वो उनसे बोर हो चुके हैं कि हर जगह उन्हीं को प्रेफर किया जा रहा है। और एक चल रहा है महिमा मंडन, जिसको चाटुकार या वो कहा जाता था दरबारी कवि या दरबारी साहित्यकार, तो वो है, अभी भी है, आज के समय में भी आपको मिलेंगे कि सरकार के गुणगान करने वाले हैं। लेकिन उनके लोग, खुद के लोग भी बोर होने लगे हैं, क्योंकि दोबारा सुनाई देता है बार बार कहने पे कि यार ये हमेशा यही लोग गाते हैं हर जगह, हमेशा यही लोग हर चीज करते हैं, तो वो साफ दिखने लगा है। अब बहुत लंबे समय तक चीजें नहीं चलेंगी।
और राजनीति पे अगर मैं आपसे पूछूं तो उत्तर प्रदेश की राजनीति बहुत ही बदनाम है इस वजह से कि यहाँ पर लोग कास्ट और जो रिलीजियस आइडेंटिटीज़ है उससे आगे नहीं बढ़ पाते हैं, और बड़े बड़े मुद्दे, महंगाई, बेरोज़गारी, कोरोना का जो बिल्कुल भयंकर मिसमैनेजमेंट रहा, कुप्रबंधन रहा, क्या लगता है आपको कि अभी भी कास्ट और रिलीजियस आइडेंटिटीज़, कास्ट को खासकर मैं बोलना चाहूँगी कि वो जो उनकी लॉयल्टीज़ हैं, जो वफादारी है वो चल रही है, या आपको लगता है कि जो पेट का सवाल है वो उभरा है?
जाहिर सी बात है कि कास्ट और रिलीजियस जो आप आइडेंटिटी बता रही हैं वो है, कहीं ना कहीं तो है, लेकिन इस चुनाव में बदल चुका है। वो कहते ना, वो बार बार कह रहे हैं 80 और 20 का चुनाव है, मैं कह रहा हूँ 60 और 40 का चुनाव है।
और ये 60-40 कौन है?
60-40 वो है जो 20% बीच में रहता है, वो चुनाव पे कभी किसी को वोट देता है, किसी को वोट देता है। तो इस बार 60 और 40 का चुनाव है।
तो 60 जो है वो है, आप कह रहे हैं फ्लोटिंग वोटर, या 40 है?
हाँ, फ्लोटिंग वोट है, फोर्स जो है वही बदलेगा, जो 20% वोट है वही बदलेगा।
60
40% इनके सपोर्टर हैं, अभी भी हैं, उनकी आंख पे पट्टी है, उनसे कुछ सुना नहीं, उनको नहीं सुना जा सकता, वो और तबाही चाहते हैं। लेकिन ये चुनाव 60 और 40 का है, वो 80 और 20 करे, मैं 60 और 40 कह रहा हूँ कि वो 20% वोटर अगर बदल गया तो ये चुनाव पूरा एक तरफ कहीं ना कहीं आपको दिख जाएगा 10 तारीख को।
उस 40 में से,
हाँ, वो 40 जो नहीं, 40 और 60 में बोल रहा हूँ ना कि जो 20% इनके पास था वो 20% बदल गया, तो 60% जहां भी खड़ा होगा वो चुनाव उधर होगा।
क्योंकि पिछली बार इनको जब 40% वोट मिला था, अब की बार 40 नहीं मिलेगा।
हाँ, मुश्किल है ऐसा मेरा मुझे लगता है, क्योंकि चुनाव इस बार बदल चुका है। वो चाहे रोजगार के मुद्दे हो, फिर चाहे पेपर लीक होना हो, फिर चाहे इन्होंने क्या कहते हैं वो जो भी जितनी भी वो परीक्षाएं उसमें पेपर लीक होना हो, लड़कों को मरवाना हो, तो उसमें कहीं ना कहीं ये मुद्दा और चुनाव के समय ही ये मुद्दा हाईलाइट हो गया है। कोचिंग वाले परेशान हैं, जितने भी काम करने वाले 3 साल से कोरोना के कारण आर्टिस्ट भी बहुत तबाह है, आर्टिस्टों की बहुत बुरी हालत है। अगर आप अगली आज बात करें, और ये कौम ही जो आर्टिस्ट की कौम होती है ना, बहुत खुदगा मतलब एकदम खुददार होती है, बोल नहीं सकती लोगों से कि पैसा चाहिए, तो वो खुद भी तबाह है 3 साल से, क्योंकि जो शोज होते थे सब कैंसिल हो जाते हैं, जहाँ कोविड आता सब चीजें कैंसिल, तो वो 3-4 महीने काम कर पा रहे हैं। बहुत सारे लोगों ने अपने प्रोफेशन को छोड़ दिया, जो आर्टिस्ट थे, थिएटर करते थे, तमाम चीजें करते थे, उनने कुछ और प्रोफेशन करना शुरू कर दिया। तो कहीं ना कहीं वो भी एक लोगों के अंदर गुस्सा है उसको लेके कि इन्होंने कोरोना के समय कोई आर्थिक मदद भी नहीं की। चलिए हम कह रहे हैं कि लोग आपके पास चीजें नहीं थी, सामान नहीं था, ऑक्सीजन नहीं थी, बहुत बड़ा देश है, लेकिन आप आर्थिक मदद तो कर सकते थे। यहाँ पे जहाँ पे आप देखिए इतने सारे कुछ लोग हैं वो दुनिया के अमीर आदमी, एशिया के सबसे बड़े अमीर आदमी बन चुके हैं, और वहाँ पे अभी भी लोग जो है कि वो गरीबी रेखा से नीचे जा चुके हैं कितने सारे लोग, तो वहां से कुछ तो मदद आर्थिक कर सकते थे लोगों की, लेकिन कोई मदद नहीं।
लेकिन गरीब लोगों को राशन दे रहे हैं और राशन एक नहीं दो दो बार मिल रहा है। मतलब आप ये मान के चलिए किसी के परिवार में अगर 4 लोग हैं और 10 किलो अगर अनाज आ गया, राशन आ गया, तो 40 किलो आ गया महीने पर। कुछ लोग तो ये यहाँ तक सुनने को मिला पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कि आधा खा रहे हैं, आधा बेच के पैसे ले रहे हैं।
ये सब बातें हैं कहने की। राशन उनकी मतलब ये उनका अधिकार है और ले रहे हैं, और इस देश की जनता तो इतनी तो समझदार है कि उसको तो ये समझ में आता है कि राशन हमें लेना है और वोट कहाँ देना है।
की बात है ये। <laughs>
100 का राशन 200 का झोला वाला हाल है।
दूसरी चीज़, ये कुछ भी फ्री नहीं है ना। ये जो आप जिस देश में हम रह रहे हैं, आप फ्री हमें नहीं दे रहे हैं। तो ये जनता को ये कह करके कि हम ये फ्री दे रहे हैं, नहीं दे रहे हैं आप फ्री। बाकी ये वो सारे टैक्स पेयर्स के पैसे हैं और वो आपकी, अगर आपके प्रदेश की, आपके देश की जनता के पास खाने को नहीं है तो it's your default, it's shame on you, not वो पब्लिक की दिक्कत नहीं है,
आप कह रहे हैं लोगों का पेट भरना जिम्मेदारी है सरकार की, ना कि एहसान है।
जिम्मेदारी है सब, ना कि एहसान।
जी हाँ, पीयूष मिश्रा, आप भी वकील हैं, आप किसकी वकालत कर रहे हैं? पहले तो ये बताइए क्यों वकालत कर रहे हैं। दूसरे आपसे ये मैं ये भी जानना चाहती हूँ कि जिसे अंग्रेजी में कहते हैं लेवल प्लेइंग फील्ड, यानी बराबरी की लड़ाई, अब ये मुकाबला हो रहा है, समाजवादी पार्टी का गठबंधन है, उधर भाजपा का गठबंधन है। हम ये देख रहे हैं कि जो प्रतिद्वंदी होते हैं, एक दौड़ होती है तो उसमें बराबर के लोग होते हैं। उम्र भी इसलिए आप देखिए कि अलग अलग उम्र के लोगों का, यानी अंडर 14 या अंडर 16, अंडर 18, यानी ये नहीं है कि आपकी 18 साल के बच्चे के साथ 10 साल के बच्चे को आप दौड़वाएंगे। लेकिन यहाँ पे आप देखें, अभी राशन का जिक्र हुआ, अब राशन बांटने का जो काम है वो जो सत्तारूढ़ पार्टी है वही कर सकती थी, समाजवादी पार्टी नहीं कर सकती थी। दूसरे मीडिया को आप देखिए तो एक तरफा हो चुका है मीडिया का पूरा कवरेज, पैसा, रिसोर्सेज, इलेक्टोरल बॉन्ड्स हैं, उसका पूरा मुद्दा, उस सबको क्या समाजवादी पार्टी आपको लगता है कि हैंडल कर पा रही है, क्या हरा पाएगी इतना बड़ा जो प्रचार तंत्र है?
सिर्फ समाजवादी पार्टी को ही नहीं हैंडल करना है, ये इस प्रदेश की जनता को भी हैंडल करना है। अभी आप यहाँ से आते समय आप Lucknow में निकलिए, Lucknow में कम से कम आपको 40 होल्डिंग बड़ी बड़ी दिखा सकता हूँ सत्ता पक्ष की जो लगी हुई हैं। यहाँ तक कि तमाम जो किसी भी पार्टी के लोग चुनाव लड़ रहे हैं और उनके ऑफिस के सामने लगी हुई है और चुनाव आयोग तक का कोई शिकायत नहीं जा सकती, कोई सुनने वाला नहीं है। ये होल्डिंग सिर्फ मुझको नहीं दिख रही है, ये सिर्फ भाजपा के लोगों को नहीं दिख रही है, ये हर जो आदमी निकल रहा है उसको भी दिख रहा है कि ये हो क्या रहा है। दूसरी बात जो देखिए, इन्होंने ये जो लाइन लेके चल रहे हैं सांप्रदायिकता की और घृणा की, जो नफरत की इनकी राजनीति है, मुझे लगता है ये अभी ये 10-15 साल और कर सकते थे, लेकिन कुछ गड़बड़ियाँ हो ही जाती हैं। आर्थिक रूप से आदमी इतना टूट चुका है, सब कुछ इस बर्बादी की ओर है। आज अगर हम भी लोगों से कह दें कि चलो हमको 300 रुपये में सिलेंडर दे दो, हमको 50 रुपये में Petrol दे दो, हम भी चलो भाजपा पे वोट दे देंगे। बहुत सारी इनसे इस तरह की आर्थिक मुद्दों पे जो गड़बड़ियाँ हुई हैं जिसको ये संभाल नहीं पाए हैं। कहीं ना कहीं आदमी को लगता है ना कि मंदिर बने या हम कश्मीर में प्लॉट लेंगे कि नहीं लेंगे, कश्मीर में भी प्लॉट लेने के लिए पैसे तो होने चाहिए ना।
कोशिश तो करते हैं आप थोड़ा सा कश्मीर में प्लॉट लेने,
हम तो कहते हैं, तो वो पैसे कहाँ से आएंगे भाई? यही 500 रुपये सिलेंडर पे बचता, बैंक की किस्त जाती, वहाँ पे प्लॉट बुक करा लेते हैं। आपके पास पैसे नहीं होंगे तो आप क्या करोगे? मंदिर में आप जाओगे तो पुजारी पूजा नहीं करने देगा 21 रुपये में, नहीं होंगे तो प्रसाद कैसे चढ़ाओगे, वहाँ जाने का किराया कैसे दोगे? कुछ छोड़ा नहीं है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आर्थिक जो अर्थव्यवस्था जो होती है आदमी की, वो उसको धर्म, सांप्रदायिकता, तमाम चीज़ों से कई बार उसकी गैरत से भी ज़्यादा उससे काम करवा लेती है या नहीं करवाती है।
आप मंदिर के लिए इतनी कुर्बानी भी नहीं देंगे।
नहीं, हम तो तैयार हैं, करें तो कुछ चीज़ें सही। और मंदिर तो अब देखिए लोग जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश से बना है, इनका कोई, अगर मान लेते हैं कि नरेंद्र मोदी जी की जगह कोई और प्रधानमंत्री होता, मनमोहन सिंह जी होते, या Yogi Adityanath जी की जगह Akhilesh Yadav जी या मायावती जी, कोई मुख्यमंत्री होता, सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, मानना तो पड़ेगा ही, उसको कौन ओवर रूल करेगा। बाकी जो आपने अभी शुरुआत में बात कही थी कि पश्चिम है, ये थोड़ा दूर है, तो थार तो बगल के ज़िले में लखीमपुर पे चली है, उसकी जमानत यहाँ से 4 किलोमीटर दूर है, हाई कोर्ट Lucknow का, वहीं से मिली है। ये सब चीज़ें नहीं छुप पाती हैं, इस पर लगातार, मतलब अब मैं आपको बताऊं, हम नाम बस नहीं लेंगे, हमारे हाई कोर्ट में एक वकील साहब है जिनको हम लोग कहते हैं कि ये थोड़ा सा इधर, मतलब हद से ज़िंदगी में उन्होंने कभी इस तरह नहीं लिखा, सिर्फ Yogi Adityanath जी और भाजपा और 80-20 की लड़ाई और इतना लिखने लगे कि लोगों ने उनकी वॉल पे जाना छोड़ दिया। आज उनका कमेंट आया है कि खुशी दुबे जेल में बैठी हुई है 20 महीने से, वो विकास दुबे वाले मामले में, और आशीष मिश्रा की 4 महीने में जमानत कैसे हो गई। हम लोग वकालत करते हैं, हम लोगों की एप्लीकेशन लग नहीं पाती है, कैसे आपने दे दी? 120 बी का मुलजिम तो वो भी है, 120 बी के नाम पे आप किसी को भी कहीं भी फंसा देंगे, फिर वो कैसे छूटा? हो सकता है भीड़ से भागने के लिए गाड़ी दौड़ा दी, अरे हो तो बहुत कुछ सकता है। तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा दिन नहीं। अब जैसे व्हाट्सएप और इनका सोशल मीडिया है, आज की तारीख में लोगों को पता चल गया है कि हम जो पढ़ रहे हैं ये झूठ है, ये IT cell का है, ये भाजपाई भी कह देते हैं, वो भी अंत में पूछते हैं यार ये जो चलाया जा रहा है मैसेज क्या चल नहीं पा रहा है।
पीयूष जी, आप ठीक कह रहे हैं ये बात, क्योंकि मैं तो समझती हूँ कि जो जहर का इंजेक्शन लग रहा है बार बार, हर व्हाट्सएप मैसेज के ज़रिए, हर फेसबुक पोस्ट के ज़रिए, उसने लोगों को बिल्कुल नीला कर दिया है। इतना जहर हो गया है लोगों के अंदर कि आंखों पे पट्टी बन गई है, शरीर नीला हो गया है। मुझे तो लगता है कि जो सांप्रदायिक जहर है वो इतना भर चुका है कि इस बात से सिर्फ खुश हैं कि चलिए मुसलमान तो अनुशासित हो रहे हैं, हमारे घर में अनाज नहीं है, पेट में हमारे दाना नहीं है, तब भी कोई बात नहीं है।
हाँ, लेकिन ये बहुत जल्दी जो इन्होंने घर जो खाली किया है, घर में दाना ना बचे, गाड़ी में Petrol ना बचे, इलाज के पैसे, ये थोड़ा सा फेज़ ये जल्दी ले आए मुझे लगता है। अगर यही फेज़ ये 5-10 साल बाद लाते तो ये बहुत लंबा, ये हिटलर की तरह चलते, लेकिन अब ये थोड़ा सा।
सहमत हैं आप?
हाँ, मुझे लगता है कि मैं पीयूष की बात से सहमत हूँ कि Economy, देखिए बेसिकली तो हम क्रोनी कैपिटलिज्म के चक्कर में फंस गए हैं। हम ही लोग इनइक्वलिटी रिपोर्ट भी निकाली थी कि सारे अमीर भी आपदा में अवसर में अमीरों को, अडानी अंबानी को अवसर मिला बेहिसाब, और यहाँ पे तबाही है। ये सब लोग मिडिल क्लास हैं, मैक्सिमम लोग यहाँ पे सवर्ण हैं, ब्राह्मण हैं, कायस्थ हैं, ये लोग हैं, यही तो हैं आइडेंटिटी। कास्ट आइडेंटिटी भी यहाँ पे मौजूद है, रिलीजियस आइडेंटिटी भी मौजूद है, पर इनके भीतर की तकलीफ भी मौजूद है कि ये ऊपर से चाहे जितने कपड़े पहने हो, पर आर्थिक तबाही ने इनको तोड़ दिया है। आर्थिक तबाही में अगर ये टूटे तो अडानी क्यों नहीं टूटे, अंबानी क्यों नहीं टूटे, वो और रिचेस्ट पर्सन कैसे बन गए?
और अमीर हो गए।
23,000 करोड़ लेके भाग जाता है गुजरात का आदमी, परसों की रिपोर्ट है।
मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि अगर इतनी अच्छी गवर्नमेंट रही है तो गुजरात में 20 सालों से तो मोदी जी रहे और उसके पहले भी BJP की गवर्नमेंट रही है। ऑफिशियल आंकड़ा है कि 6 करोड़ की पॉपुलेशन में वो 3 करोड़ से ज़्यादा लोगों को फ्री राशन दे रहे हैं। तो जहाँ पे आप 20-25 साल से गवर्नमेंट कर चला रहे हैं, वो रिचेस्ट स्टेट भी रहा है भारत का हमेशा से, वहाँ पे अगर आधी से ज़्यादा पॉपुलेशन 5 किलो राशन पे ज़िंदा है तो आपका डेवलपमेंट मॉडल कितना फेक था।
वहाँ इतने गरीब लोग हैं,
यूपी के अंदर आप सरकार चला रहे हैं,
बड़ी तादाद में वहाँ स्कूली बच्चे सरकारी स्कूलों में फेल होते हैं, वो वहाँ पे
वो तो मॉडल नहीं है। तो इसलिए अभी यहाँ पे यूपी में बहुत बड़ी सरगर्मी हो गई पेंशन को लेकर, क्योंकि कोविड टाइम में पेंशन ने लोगों को बचाया है। ये पेंशन इनका सबसे बड़ा वोट बैंक था, रिटायर हुए लोग सबसे ज़्यादा व्हाट्सअप फॉरवर्ड करते हैं। आज पेंशन की लड़ाई में BJP का कोर वोटर भी शिफ्ट हो रहा है कि हमें पेंशन चाहिए, क्योंकि पेंशन एक सोशल सिक्योरिटी है, अस्पताल की एक सोशल सिक्योरिटी, आय की एक सोशल सिक्योरिटी लोगों को चाहिए। आज आप यहाँ बात कर रहे हैं, आज रविदास जयंती है, वो भी तो एक आइडेंटिटी है। तो रविदास जयंती है आज के दिन, या अभी शुभम लोग जो बात कर रहे थे मैं एग्री करता हूँ, हालत ये हो गई है कि यूपी के अंदर हमारे परिचित लोग हैं, सूफीज़्म के प्रोग्राम, सूफी म्यूज़िक के प्रोग्राम को कैंसिल किए गए हैं। आप अमीर खुसरो पे जो हिंदी का पहला पोएट है, नाटक नहीं, और तो और यहाँ पे अशफाक उल्ला खां और राम प्रसाद बिस्मिल जो फ्रीडम फाइटर थे और दोस्ती मशहूर है, वो जो कंपोजिट और साझी लड़ाई थी आज़ादी के आंदोलन की, उस पर लिखे नाटक को कई जगह रोकवा दिया गया। केवल ये कि ये लिखने वाले लोग, मतलब वो ये भी नहीं चाहते हैं कि आज़ादी की जो सामूहिक लड़ाई है वो भी लोग देखें, तो
अपने हिसाब से इतिहास लिखेंगे, अपने हिसाब से कला को निचोड़ेंगे।
इसलिए वो लोग कहीं इसलिए।
वो नहीं थे इसलिए वो इतिहास भी नहीं रहेगा।
लेकिन अगर आप इतना पलट दोगे चीज़ों को, और ऊपर से पलटने के बाद लोग अगर सुखी हों, लोगों के घर में कार हो, खाना हो, मस्ती हो, तब तो ये बर्दाश्त कर लेते हैं आइडेंटिटी Politics का खेल। लेकिन जब आपके घर में रोटी नहीं, आपके पिता को, किसी BJP के भी आदमी को एक बेड नहीं मिल सकता था। पहली बार ऐसा हुआ मुझे, जब इलेक्ट्रिक क्रेमेटोरियम में मुझे जो चलाता उसको फ़ोन करने पड़े कि जल्दी जलवा दो, लोग इतना तबाह थे। तो इस बदहाली के बाद लोगों का गुस्सा है, और लोगों का गुस्सा ये है कि लोग जेन्युइन इश्यूज़ पे कुछ चाहते हैं। चूँकि उनके पास एक मॉडल मिल गया कि पहले एक आदमी सरकार चला रहा था जो क्रेडिबल था, जिसने बहुत कुछ दिया Lucknow को या यूपी को, तो उसके साथ दो तरह के अंडर करंट चल रहे हैं, एक एंटी गवर्नमेंट चल रहा है और एक प्रो चला गया है। तो दो हवाएं चल रही हैं, और मुझे लगता है कि ये बदलाव इसलिए पीयूष की बात से मैं एग्री करता हूँ, जल्दी आ गया है।
यानी वो कह रहे हैं कि अभी ज़रा धीरे धीरे लोगों को बताना था, लेकिन पेट का सवाल जो है वो सामने आ गया, तो फिर कैसे जो है वो धार्मिक मान्यताओं वाला या धार्मिक जो मुद्दा है उसको कैसे लाया जाए, भावनाओं।
वो बड़ा सवाल है। वो अदम गोंदली का शेर भी है ना कि
जी हाँ,
वो कौन सा शेर है, एक तो दुष्यंत का है कि भूख है तो सब्र कर रोटी नहीं तो क्या हुआ, है ना। वो आजकल दिल्ली में है ज़ेरे बहस ये मुद्दा, भूख है तो सब्र कर रोटी नहीं तो क्या हुआ।
आजकल दिल्ली में है ज़ेरे बहस मुद्दा।
तो ये जो तंज किया था उन्होंने कि हम लोग, और उन्होंने
लेकिन सब नहीं करेंगे लोग, आपको लग रहा है।
नहीं तो अदम ने इसके लिए लिखा था कि छेड़ ये एक जंग मिलजुल कर गरीबी के खिलाफ, छेड़ ये एक जंग मिलजुल कर गरीबी के खिलाफ, दोस्त मेरे मजहबी नगमात को मत छेड़िए, दफन है जो बात अब उस बात को मत छेड़िए, अपनी कुर्सी के लिए जज्बात को मत।
<laughs> जज्बात को मत छेड़िए। चलिए इसी बात पे हम जो है कार्यक्रम खत्म करते हैं।
एक वो भी है, अब तो इस तालाब का पानी बदल दो, ये
ये कमल
हाँ, वाह वाह वाह।
कमल के फूल को बुलाने लगे हैं।
<laughs> जब कई कई कलाकार मिल जाएं तो शो जो है <laughs> कार्यक्रम।
देखिए देखिए देखिए, ये मैं कह रहा हूँ ना कि ये आइडेंटिटी भाई, ये तो भाई पंडित जी हैं, वो पंडित जी हैं, ये कायस्थ साहब हैं, ये तो उसके बावजूद ऐसा नहीं है कि बिल्कुल एक ये आइडेंटिटीज़ भी तो, क्लास आइडेंटिटी भी तो होती है। ये टूटा हुआ मिडिल क्लास है।
तो हम चाहते हैं कि आपका ये Lucknow सलामत रहे, आपका कलाकारों का, आर्टिस्टों का ये Lucknow बना रहे और ख़ासकर जो आपकी जो आज़ादी है कलात्मक वो भी बनी रहे, ये भी बहुत महत्वपूर्ण बात है। और इसीलिए ख़ासकर इस बात की तरफ मैं इशारा कर रही हूँ कि जब हम राजनीति की बात करते हैं तो राजनीति में साहित्य को भी देखना चाहिए, विज्ञान को भी देखना चाहिए, कला को भी देखना चाहिए, शिक्षा को भी देखना चाहिए, क्योंकि जो नेता हैं और ख़ासकर वो नेता, वो पार्टियाँ जो बहुसंख्यकवाद की और धार्मिक विभाजन की राजनीति करती हैं, उनके लिए बहुत सूटेबल है कि लोग ये भूल जाएं कि ये आर्टिस्ट हैं, ये वकील हैं, ये आर्टिस्ट हैं, ये एक्टिविस्ट हैं, और ये सिर्फ इतना याद रखें कि ये किस घर में पैदा हुए थे, किस जाति और किस धर्म में पैदा हुए थे। तो अभी तक जो अंदाज़ा लग रहा है मुझे वो यही है कि दो फेज़ के बाद अब जो हवा है उसका रुख जानने हम यहाँ Lucknow आए थे, आपने लोगों की बातचीत सुनी, अब हमारा सफ़र जो है वो आगे बढ़ेगा। आपको अलग अलग जगहों का, इलाहाबाद, बनारस, गोरखपुर, लखीमपुर, इन तमाम जगहों का दौरा हम आपको कराएंगे और लोगों की बातचीत सुनाएंगे। नमस्कार।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।